विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना वायरस से बचाव के लिए फाइजर बायोएनटेक के टीके के आपात अस्पताल की मंजूरी दे दी है और अब गरीब देशों को भी ये टीके उपलब्ध हो सकेंगे। अब तक ये टीके यूरोप और उत्तर अमेरिका में ही उपलब्ध थे। भारत में आज ऑक्सफोर्ड की कोरोना वैक्सीन को मंजूरी मिल सकती है। आज इस बाबत अधिकारियों की बैठक होगी। महामारी को फैले लंबा अंतराल हो गया है, फिर उस सब पर कोई हल नहीं, परंतु नए साल की नई उम्मीद में कोरोना से लड़ने के लिए WHO द्वारा कोरोना के टीके के लिए मंजूरी दी जा चुकी है। देशों की औषध नियामक एजेंसी किसी भी कोविड 19 के टीके के लिए अपनी ओर से मंजूरी देती है, लेकिन कमजोर प्रणाली वाले देश आमतौर पर इसके लिए WHO पर निर्भर करते हैं। WHO ने बुधवार को कहा कि कोविड 19 के टीके के आपात इस्तेमाल की मंजूरी देने के फैसले से देशों को अवसर मिलेगा कि वे टीके आयात करने तथा इन्हें लगाने संबंधी अपने नियमों की मंजूरी प्रक्रिया को गति प्रदान करें। WHO का कहना है कि फाइजर बायोएनटेक द्वारा निर्मित टीका संगठन द्वारा तय किए गए सुरक्षा मानकों एवं अन्य मापदंडों पर खरा उतरा है। गौरतलब है कि इस टीके को अमेरिका, ब्रिटेन, यूरोपीय संघ समेत अन्य देश मंजूरी दे चुके हैं। इस टीके को बहुत ही कम तापमान पर रखना होता है, जो विकासशील देशों के लिए एक बड़ी चुनौती है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.